आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप भी यूज़ करते हैं कोई भी Oppo का फ़ोन और अगर आप अपने फ़ोन में कॉल फॉरवर्डिंग करना चाहते हैं, यानी कि अपनी सिम की कॉल्स को किसी और नंबर पर फॉरवर्ड करना चाहते हैं तो कैसे कर सकते हैं, आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। सबसे पहले इसके लिए आप अपने फ़ोन में सेटिंग्स को ओपन कर लीजिए। उसके बाद आपको नीचे स्क्रॉल करना है। यहाँ पर आपको नीचे एक ऑप्शन मिलेगा सिस्टम ऐप्स का। सिस्टम ऐप्स पर आप टच कर दीजिए। एक ऑप्शन यहाँ पर आपको मिलेगा कॉल का, तो आप देख सकते हैं इस तरह से यहाँ पर एक फ़ोन का आइकन बना हुआ है, तो कॉल पर आप टच कर दीजिए। टच करने के बाद आप नीचे एक ऑप्शन देख सकते हैं कॉल सेटिंग्स का, यानी कि कैरियर कॉल सेटिंग्स का। इस पर आपको टच कर देना है। यहाँ पर आपके सामने एक ऑप्शन आ जाएगा कॉल फॉरवर्डिंग। अगर आपको ये ऑप्शंस नहीं मिलते हैं तो आप यहाँ पर सेटिंग्स में आएंगे तो ऊपर आपको एक ऑप्शन मिलेगा सर्च सेटिंग्स का, इस पर आप टच कर दीजिए। यहाँ पर आपको टाइप करना है C A double L space F O R. इतना सर्च करने के बाद कॉल फॉरवर्डिंग का ऑप्शन आ जाएगा, इस पर आप टच कर दीजिए। यहाँ पर आप इसी पेज पर आ जाएंगे, तो इस पर हम टच कर देते हैं और ये थोड़ा सा टाइम लेगा तो वेट कर लीजिए। तो उसके बाद आपके सामने इस तरह से ये ऑप्शंस आएंगे। अगर आप अपनी सारी कॉल्स को फॉरवर्ड करना चाहते हैं तो ऊपर ऑलवेज फॉरवर्ड पर टच करिए। यहाँ पर आप अपना नंबर डाल दीजिए जिस भी नंबर पर आप अपनी कॉल को फॉरवर्ड करना चाहते हैं। नंबर डालने के बाद एक ऑप्शन आएगा इनेबल का, इनेबल पर आप टच कर दीजिए। थोड़ा सा वेट कर लीजिए, अपडेटिंग शो होगा। तो यहाँ पर आपकी कॉल फॉरवर्डिंग एक्टिवेट हो जाएगी। तो अगर ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।